शहर के अंबा माता थाना इलाके में महिला का शव मिलने से बुद्वार को संसनी फैल गई गटना के बाद मौके पर भीड एकत्रित हो गई जबकि पुलिस ने शव को मोर्चरी में रखवा कर जाच शुरू कर दी है मौके पर जमा भीड ने बताए कि 45 वर्षी महिला बकरिया चराने का काम बरसो से करती थी सुबह गर से निकली तो शाम तक नहीं लोटने पर उसके बेटे ने आसपास खोजबीन की इस दोरान किसी ने बताए कि उसकी मा का शव फिला डेलफिया चर्च के पीछे पेंटिंग होस्टल की मंगरी के पास पड़ा है जहां पर उसका पुत्र महुचा तो शव पड़ा हुआ था और उसके माथे में चोट के निशान भी थे लोगों का कहना है कि महिला के पत्ती की डैथ होने के बाद से ही महिला अपने बेटे के साथ मला कलाई लाके में रहती थी गटना इस्थल पर महिला का शव बगैर कपड़ों के मिला जिसे महिला के साथ दुशकर्म से भी इंकार नहीं किया चा सकता है बताय जा रहा है कि गटना स्थल के आसपास न सेडियों का जमावडा रहता है हो सकता है कि किसी ले महिला के साथ दुशकर्म के बाद उसकी हत्या कर दी हो फिलाल पुलिस ने शव को मोर्चनी में रखवाया है और आगे की चांच शुरू कर दी है और अच्छा ने शाथ टुक्या गाम करते हैं आपके फादर किया गरते हैं अच्छा बापा से लास बाद कब मिला मुलकात हुई थी जोटा था जब तो नहीं ममी से सुबह कब मिले थे लास्त वा सुबह साथ बजी लेकर या ममी को बिलके गया हाँ आपको कदेर में कड़े भड़े या राथ में रखे अगे तक है पूछी निष्टा करेंसे निखें बाई टाओ कआटो आपको पता केसे चला कि इस अहां पे गट नहीं है अभी नोकृष आया यह जबुझे तो आपको किसे बता है यह ज़िए आपको किस ने बता है भई Again निया फोन किया था मैं ठीक